हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो रहने वाली है वो bsc 1st year वालों के लिए Zoology का सेकंड पेपर रह गया था, बाकी सारे मैंने पेपर अपलोड कर रखे हैं। यदि आपका भाई high school, inter, BA, BSc, BCom में है तो उनके लिए मोस्ट important question हम लोग अपलोड कर रहे हैं। तुरंत जाके देखिए प्लेलिस्ट में जाइए और सारी वीडियो देख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम 2021 के लिए। और आप देखिए मैं इस वीडियो में 18 से 19 क्वेश्चन बताऊंगा और इन 18 से 19 क्वेश्चन को याद करके आप ला सकते हैं 85% प्लस, 85% प्लस यहाँ से आपको मिलने वाला है। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, उत्तराखंड की यूनिवर्सिटी से, बिहार की यूनिवर्सिटी से, तो आपके लिए मोस्ट important question है। ठीक है, आपके पास नोट्स हैं, बुक है, गैस पेपर है, जो भी आप टिक लगा लीजिए। यदि नहीं है तो हमारे सर आपको या हमारी मैम आपको क्या है इसकी सारी की सारी क्लास लेंगे, आप वहाँ जाके देख सकते हैं, उनको समझिए, अच्छी तरीके से जानिए। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन को याद करेंगे, नेरिस की बाह्य संरचना किस प्रकार से होती है, उसके स्वभाव के लिए, ठीक है, वास स्थान के लिए और जनन के लिए आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई कितना आप अच्छे तरीके से कर पाते हैं। ठीक है, तो रिप्रोडक्शन को देख लीजिए, मार्फोलॉजी को देख लीजिए, एक्सटर्नल को देख लीजिए, हैबिट को देख लीजिए, हैबिट्स को देख लीजिए। ठीक है, तो हैबिट्स को देख लेना और हैबिटेट को देख लेना है, मतलब कि उनकी बाहर संरचना को देख लेना है, जिसे हम अल्ट्रा स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। समझ पाया, समझ में आ रहा है सभी को? तो ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल और देखिए, और जो नोट्स डाउनलोड करना चाहता है वो नोट्स भी डाउनलोड कर सकता है। BA 1st year, देखिए किसी भी चीज़ को केमिस्ट्री, Zoology, बॉटनी, फिजिक्स, मैथ सबके आपको नोट्स देंगे, बस थोड़ा सा वेट करिए, टीचर आने के जैसे ही आएंगे तुरंत के तुरंत सारे नोट्स आपको मिलने लगेंगे। सही, जो पहला क्वेश्चन याद कर लीजिए उसके, देखिए नेरिस की, और साथ ही साथ आपको नेरिस का रक्त परिवहन तंत्र भी देखना है, ब्लड सर्कुलर, जो ब्लड सर्कुलर सिस्टम होता है वो आपको देख लेना है। ठीक है, उसके बाद में देखिए ये एक जो नेरिस है, जो नेरिस जंतु होता है मेरे दोस्तों, वो नेरिस एनिलिडा संघ का जंतु होता है। कौन से संघ का होता है? एनिलिडा फैमिली का एक मेंबर है ये, ठीक है, जंतु है। और नेरिस और नेरिस ऐसे एनिलिडा फैमिली के अंदर क्या होता है, इसमें जो भी चीज़ आती है नेरिस में, जो भी आप देखते हैं कि इसकी इतने टांगे होती हैं, इतना पैर होते हैं, इतने खंडों में विभाजित होता है नेरिस, उसके बारे में यहाँ बता सकते हैं कि यहाँ उसको थोड़ा सा जो उसके पॉइंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंस पॉइंट्स हैं, वो यहाँ लक्षण में भी आप ढूंढ कर सकते हैं। या साथ ही साथ आप ये कहाँ रहता है, ये नदी के पास में रहता है, ये अपना गड्ढा बना के रहता है, कैसे कैसे रहता है, जो वो सारी के सारे इसके बारे में यहाँ लक्षण दे सकते हैं एनिलिडा के अंदर। ठीक है, तो एनिलिडा संघ के लक्षण आप जरूर देख लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आपको आता था एक झींगा मछली आती है, आपने झींगा मछली देखी होगी, अक्सर ये बाज़ारों में या मार्केटों में आपको देखती है, और झींगा मछली से कहा जाता है, जिसे हम पॉलीमॉन कहा जाता है। तो पॉलीमॉल कह सकते हैं या फिर झींगा मछली कह सकते हैं, या फिर इसे एक नाम से और जाना जाता है जिसे कहते हैं मैक्रियो बेरियम। तो नेक्रोवेरियम के नाम से भी जाना जाता है। का उत्सर्जन तंत्र आपको देखना है, ये किस प्रकार से उत्सर्जन करता है। जैसे कि जो जैसे कहते हैं ना विषैले पदार्थ हमारी बॉडी से निकलते हैं, जैसे कि हम कह सकते हैं जो पसीने के दौर पे कुछ निकलते हैं जो हानिकारक, जो हमारे शरीर के लिए बेकार होते हैं, वो वो निकाल देता है हमारे शरीर, बॉडी निकाल देती है। इसी प्रकार से उत्सर्जन तंत्र आपको बताना है, उसका उत्सर्जन किस प्रकार से काम करता है, किसका, झींगा मछली का।
उसके बाद में आपको देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आ जाता है, एंटीनली जो ग्लैंड होती है जिसे हम ग्रीन ग्लैंड कहते हैं, किसकी? झींगा मछली की ग्रीन ग्लैंड, ग्रीन जो ग्लैंड है उसके बारे में, जो ग्रीन ग्रंथि है, ठीक है, उसके बारे में जैसे एंटीनली ग्लैंड कहते हैं, एंटीनली ग्रंथि कहते हैं, ग्रंथि कहा जाता है, सिंपली कह सकते हैं ग्लैंड या फिर ग्रंथि एक ही बात है, ठीक है, ग्लैंड इंग्लिश में बोला जाता है और ग्रंथि को हिंदी में बोला जाता है, वो आपको देख सकते हैं। Okay, green gland is most important रहेगी। उसके बाद में आपका आता है पाचन तंत्र। तो पाचन तंत्र क्या होता है, डाइजेशन सिस्टम को देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। किसका? झींगा मछली का पाचन तंत्र आपको देख लेना है। झींगा मछली की क्या संयुक्त नेत्र जो आंख होती है, झींगा मछली की संयुक्त नेत्र देख लेना है, जिसे हम कंपाउंड आई कहते हैं, वो देख लेना है। साथ ही साथ उसका झींगा मछली अपना सांस किस प्रकार से लेती है, जब आपको उसका हैबिट और हैबिटेट पढ़ेंगे ना तो उसमें सब कुछ आ जाएगा समझ में, आपको ये बार बार पढ़ना नहीं पड़ेगा, एक ही बार में सब कुछ लिखा होगा। ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। उसके उपांग कितने होते हैं, पैर कितने होते हैं, वो बताना उपांग के बारे में। उनका देख मैंने कहा स्वभाव, स्वभाव कैसा है उसका, कैसा रहता है, कहाँ रहता है, कैसे क्या करता है, खाना पीना, वो सब कुछ आपको बता देना है। अब मैं बात करूँ, ये जो झींगा मछली है वो आर्थ्रोपोडा संघ का जंतु है, मेंबर है, समझ में आ रहा है, किसका है? आर्थ्रोपोडा संघ का एक मेंबर है, जंतु है, ठीक है, उसके बारे में आपको बता देना है, मछली जो होती है। ओके, उसके बाद में आ जाती है नेक्स्ट क्वेश्चन, वो आता है आपका मोलस्का, जिसे हम क्या कहते हैं, मोलस्का को घोंघा कहा जाता है। मोलस्का एक संघ है, ठीक है, जो संघ फाइलम है एक मोलस्का, मोलस्का के अंदर एक घोंघा जंतु पाया जाता है। क्या कहा जाता है? घोंघा जंतु, एनिमल पाया जाता है घोंघा, ठीक है। तो जो घोंघा है उस घोंघा के बारे में ज्यादातर आपको देखना पड़ेगा कि जो फाइलम होता है आपका वो कौन सा है, वो है आपका मोलस्का। मोलस्का के लक्षण और क्लासिफिकेशन आपको देख लेना है। साथ ही साथ आपको देखना है घोंघा जो मछली है उसका स्वभाव, हैबिट है, हैबिटेट को देखना है, पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम को देख लेना है, उत्सर्जन तंत्र को देख लेना है, जनन रिप्रोडक्शन सिस्टम को देख लेना है, वो जनन किस प्रकार से करता है पाइला, नर जनन अंग, उसका नर जनन अंग जो होता है ना, नर का जानते हो, मेल वाला नर अंग कैसा होता है वो आपको देख लेना है, ठीक है। उसमें आपको इमेज बना के पूरी आनी है कि इसका नर जनन अंग होता है वो इस प्रकार से दिखता है, वो ये क्रिया में करता है, वो पूरी से बता देनी है, ठीक है, जो फीमेल के साथ किस प्रकार से क्रिया करता है। उसके बाद में क्या है, उसके बाद में श्वसन तंत्र। देखिए श्वसन तंत्र क्या होता है, मतलब कि सांस लेने की, पाइला किस प्रकार से सांस लेता है वो आपको बता देना है। और साथ ही साथ आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम यही आता है सांस लेने की बात, ठीक है, और ये आपको इतना देखना है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वो आता है सितारा मछली। सितारा मछली तो आप जानते ही होंगे, सितारा मछली एक संघ होता है जिसे कहते हैं इकाइनोडर्मेंटा। तो इकाइनोडर्मेंटा के लक्षण देख लीजिए। इकाइनोडर्मेंटा के जो लक्षण है संघ इकाइनोडर्मेंटा होता है। इकाइनोडर्मेंटा के एक अंदर एक जंतु पाया जाता है जिसे कहते हैं समुद्री मछली। जो समुद्री सितारा मछली होती है, सितारा मछली के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो समुद्री सितारा मछली आती है, तो सितारा मछली किसे इकाइनोडर्मेंटा के अंतर्गत आती है। और जो सितारा मछली है उसको हमें हीमल तंत्र देखना है, स्वभाव देख लेना है, बाहर संरचना बाहर से कैसे दिखती है, मॉर्फोलॉजी देखना है, बस इतना आप यहाँ से देखेंगे। उसके बाद में आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे। तो आपने जो पहला क्वेश्चन पढ़ा था सबसे पहले वो पढ़ा था नेरिस। तो नेरिस के स्वभाव, हैबिटेट वगैरह देखे थे हमने, सांस कैसे लिखता है, रक्त परिवहन तंत्र के बारे में देखा था नेरिस के। अब उसका एक लार्वा जन्म होता है, मतलब कि उसका जन्म किस प्रकार से होता है यार, जब नेरिस पैदा हुआ, पैदा तो होगा किसी ना किसी चीज़ से, वो कैसे पैदा हुआ वो आपको बताना है। तो जो हुआ उसका जो लार्वा का नाम होता है वो होता है ट्रोकोफोर लार्वा। तो ट्रोकोफोर लार्वा को अच्छी तरीके से देख लीजिए, क्योंकि नेरिस का ही लार्वा होता है, जो पहले छोटा जो नेरिस बड़ा होकर नेरिस कहलाता है, उसके पहले जो छोटा सा लार्वा होता है अंडे के अंदर जो निकलता है उसे ट्रोकोफोर लार्वा कहा जाता है, वो देख लेना है। और दूसरा मैंने आपको बताया, दूसरा जो क्वेश्चन था हमारा झींगा मछली वाला, जिसे प्रॉन भी कहा जाता है, उसकी एक हैस्ट्रेट प्लेट देख लेनी है। कौन सी? हैस्ट्रेट प्लेट और एक बुक अंग, बुक लंग क्या होता है, ठीक है। तो झींगा मछली का बुक लंग को देख लेना है। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपको देखना है वो है आपका घोंघा। तो घोंघा मछली का एक लार्वा होता है, देखिए घोंघा मछली नहीं होती है, घोंघा होता है, ठीक है, पायला जिसे कहा जाता है। तो पायला का एक लार्वा होता है, जिसे पायला जब जन्मा होगा, पायला जब पूरा तैयार हुआ होगा, घोंघा तैयार हुआ होगा, तो उससे पहले छोटा सा अंडे में से निकला होगा या फिर एक पायला बना होगा, लावा बना होगा, ठीक है। तो वो लावा क्या है वो आपको देखना है, ठीक है, ओके। तो जो लार्वा है वो लार्वा होता क्या है, किस प्रकार से दिखता है, तो वो जो लार्वा है किस प्रकार से लार्वा दिखाएगा। और मैं आपको दिखा दूं, ये जो क्वेश्चन है ये सारे के सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इन क्वेश्चनों के अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। मैं आपको बार-बार यही कहता हूं कि इन क्वेश्चनों के अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। तो ग्लोचेडियम एक लार्वा होता है जो किसका होता है, जो घोंघा को होता है, उसको देख लेना है। और बेंजिनस अंग, देखिए घोंघा का एक बेंजिनस अंग होता है, वो आपको देख लेना है, ऑर्गन होता है। और घोंघा का एक चीज़ और देख लीजिए आप, मैं बता दूं आपको, वो होता है देखिए ये वाला हृदय। घोंघा का हृदय को जरूर देख लीजिए। एक आती है कवच, तो कवच जिसे हम सील कहते हैं, सील ऑफ पाइला। तो पाइला जो घोंघा है उसका कवच किस प्रकार से होता है, जो ऊपर आपने देखा होगा कवच होता है वो किसका बना होता है, पूरा इस प्रकार से आपको यहाँ एक्सप्लेन कर देना है। साथ ही साथ जो आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लास्ट इस वीडियो क्वेश्चन है, वो आपका सितारा मछली। तो सितारा मछली का भी एक लार्वा हुआ होगा, लार्वा हुआ होगा मतलब वो छोटी सी बनी होगी पहले। तो जो लार्वा होता है वो है बाइबोनो, बाइबोनेरिया होता है लार्वा, तो इसके पास आपको टिप्पणी लिख देनी है। और साथ ही साथ स्टोन जो कैनाल होती है एक किसकी, सितारा मछली की, तो स्टोन कैनाल बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, इसको आप याद कर लीजिए। तो ये थे जो मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जाम 2021 के लिए, जो 19 से भी कम क्वेश्चन होंगे, जो आपको यहाँ से सारा की सारा मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं थर्ड ईयर वालों की वीडियो बनाऊंगा, तो आई हो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और दोस्तों को शेयर करिएगा। कोई प्रॉब्लम बनती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम आपकी हमेशा मदद करेंगे। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लाना हमारा फ़र्ज़ बनता है। और आपका भाई high school inter B A B S C B com में है तो उन्हें ज़रूर बताइए, Paper Hacker को सब्सक्राइब करिए और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को याद करिए। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।